हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जुडिशियल ट्रांसफ़र्स की, मीन जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के, तो उनका ट्रांसफ़र कैसे होता है। तो देखिए रिसेंटली क्या हुआ, the transfer of chief justice Sanib Banerjee, जो सानिब सानिब बनर्जी हैं chief justice Madras high court के, तो उनको ट्रांसफ़र कर दिया गया मेघालय का जो हाई कोर्ट है वहाँ पे, ठीक है। तो इसी की वजह से ये कंट्रोवर्सी है, जो ये टॉपिक है वो न्यूज़ में हमें देखने को मिल रहा है। तो अब इसमें सवाल ये पूछता है कि होता है, उठता है कि जो ये जुडिशियल ट्रांसफ़र होते हैं, जो भी जजेस के ट्रांसफ़र किए जाते हैं, तो क्या ये सिर्फ प्रशासनिक कारण से होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन से होते हैं, या इनके पीछे कहीं ना कहीं एक पनिशमेंट छुपा होता है, एक सज़ा के तौर पे ट्रांसफ़र किया जाता है उनका, ठीक है। तो बात कर लेते हैं ट्रांसफ़र ऑफ जजेस के बारे में कैसे होता है। तो जो हमारे संविधान का आर्टिकल 222 है, तो वो कहता है कि transfer of high court जजेस इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस, ठीक है। तो आर्टिकल 222 जो है वो बात करता है हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनके ट्रांसफ़र की, और इसमें जो है चीफ जस्टिस जो है हाई कोर्ट के वो भी शामिल हैं। देखिए it says president after consultation with the chief justice of India, ये कहता है कि राष्ट्रपति जो हैं वो कंसल्ट करेंगे किसके साथ, तो हमारे सीजेआई जो हैं, जो भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उनके साथ जो है कंसल्ट करेंगे। May transfer जज from one high court to another high court, लेकिन कंसल्ट करने के बाद ही जो है वो एक जज को दूसरे हाई कोर्ट से, एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इसमें ये भी प्रावधान किया गया है कि जब उनका ट्रांसफ़र किया जाएगा तो उनको एक कंपनसेटरी अलाउंस दिया जाएगा, ठीक है। उनका ट्रांसफ़र अगर किया जाएगा तो उनको कुछ अलाउंस जो है, कुछ भत्ते जो हैं वो दिए जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि एग्जीक्यूटिव को ट्रांसफ़र जज, इसका मतलब कि जो एग्जीक्यूटिव हमारी, ठीक है, वो ट्रांसफ़र कर सकती है जज को, but only after consulting the chief justice. लेकिन कंडीशन ये है कि उसको जो हमारे भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं, सीजेआई हैं, उनसे कंसल्ट करना ही करना पड़ेगा, बिना कंसल्ट किए ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। From time to time there have been proposal that one third of the composition of every high court should have जजेस फ्रॉम अदर स्टेट। देखिए टाइम टू टाइम जो है ये प्रपोजल मिलते रहते हैं कि जैसे सपोज करिए कोई एक हाई कोर्ट है किसी स्टेट का, तो उसमें कम से कम एक तिहाई जो मेंबर हों वो दूसरे हाई स्टेट के हों। जैसे मान लीजिए अब यूपी स्टेट है, तो यूपी स्टेट में जितने भी जज होंगे, ठीक है, तो उसके वन बाई थ्री मेंबर जो हैं वो अदर स्टेट्स के होने चाहिए। अब बात करते हैं कि इस पे, इस इशू पे जो है सुप्रीम कोर्ट का व्यू क्या है। तो पहला केस है union of India versus Sankalchand Himachal Sheth का केस है। Supreme court rejected the idea of high court जजेस can be transferred only with their consent. तो सुप्रीम कोर्ट ने ये आइडिया को रिजेक्ट कर दिया कि जो हाई कोर्ट जजेस हैं can be transferred only with their consent, ठीक है, केवल हमारी कंसेंट से जो है उनका ट्रांसफ़र नहीं होगा। It reasoned that the transfer of power can be exercise only in public interest, और ये, ये जो ट्रांसफ़र होगा ये तभी एक्सरसाइज किया सकता है जब कोई पब्लिक इंटरेस्ट पे जब बात आएगी, ठीक है। It held that president in an obligation to consult the CJI, which means that all the relevant fact must be placed before the CJI. अब राष्ट्रपति को ये कहा गया कि राष्ट्रपति अगर ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो सीजीआई को बताएंगे, वो फैक्ट देंगे कि क्यों आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ जो है वो सीजीआई के सामने रखना पड़ेगा राष्ट्रपति को कि हम इस कारण से ट्रांसफ़र कर रहे हैं। It ruled CJI that right and duty to elicit and ascertain further facts from the जज concern or other. और ये कहा गया कि जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वो इस चीज़ का जानकारी करेंगे कि राष्ट्रपति के द्वारा अगर किसी का ट्रांसफ़र किया जा रहा है तो उसके पीछे का जो कारण है वो क्या है। उसके अलावा जो अगला केस देखेंगे जिसको हम फर्स्ट जज केस भी बोलते हैं, S P Gupta versus president of India 1981 का ये केस है, बहुत इंपॉर्टेंट है। It considered the validity of transfer of जजेस as well as circular from the law ministry. उसके अलावा देखिए इस जज में ये, इस केस में ये हुआ कि जो जजेस की ट्रांसफ़र की जो वैलिडिटी है उसको ये कहा गया कि एक लॉ मिनिस्ट्री के द्वारा एक सर्कुलर जारी किया जाएगा, उसके हिसाब से होगा। The ministry had put that additional जज in all high courts may be asked for their consent to be appointed as permanent जजेस। और ये मिनिस्ट्री ने ये कहा कि जो भी एडिशनल जजेस हैं हाई कोर्ट में, ठीक है, तो उनके एक तरह से उनके कंसेंट ली जाएगी, उनसे उनकी सहमति ली जाएगी कि उनको एज ए परमानेंट जज अपॉइंट किया जाए किसी और हाई कोर्ट में, ठीक है। एंड टू नेम थ्री प्रेफरेंस। और ये कहा गया कि आपको जहाँ जहाँ मन है आप तीन प्रेफरेंस, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर, आप तीन प्रेफरेंस दीजिए कि हम यहाँ यहाँ जाने के इच्छुक हैं, ठीक है। तो अगर ट्रांसफ़र करने से पहले उनसे पूछा जाएगा कि आप आ, कोई तीन जगहों का नाम दिए जहाँ पे आप ट्रांसफ़र चाहते हैं। The minister reasoning was that such transfer would promote national integration. और उनका रीज़न ये था कि इस ट्रांसफ़र से जो है एक नेशनल इंटीग्रेशन को हम प्रमोट कर सकते हैं and help avoid parochial tendencies bred by caste, kinship and other local links and affiliation. तो मेन इनका ये कहने का मतलब था कि अगर इस तरीके से ट्रांसफ़र किया जाएगा तो सही रहेगा कि मीन्स अपने स्वेच्छा से और तीन जगह लिख के दे देंगे कि हम यहाँ जाना चाहते हैं। The majority rule that consultation with the CJI did not mean concurrence with respect to appointment. तो यहाँ देखिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा जजमेंट ये दिया जाता है कि यहाँ पे ये जो कंकरेंस का मतलब है, ठीक है, सीजीआई ये बोलते हैं कि जो कंकरेंस का मतलब है यहाँ पे इसका मतलब जो ये कंसल्टेशन की बात की गई है कि राष्ट्रपति जो है अगर ट्रांसफ़र किसी का करना है तो कंसल्ट करके ही ट्रांसफ़र करेंगे। तो कंसल्ट करने का मतलब जो है इसका मतलब ये नहीं कंकरेंस है, ये कहा गया फर्स्ट जज केस में। उसके बाद देखते हैं सेकंड जज case S C R A versus union of India 1993 का केस है। In effect, it emphasized the primacy of the executive in the matter of appointment and transfer. तो इसमें देखिए जो सेकंड जज का केस है इसमें क्या हुआ कि जो भी पहले बोला गया था उसमें एक तरह से इसको ओवर रूल किया गया। Opinion of CJI formed after taking into account the views of senior most जज वाज टू हैव प्राइमेसी, ठीक है। और ये कहा गया कि जो सीजीआई का ओपिनियन होगा, ठीक है, जो सीनियर मोस्ट जज होंगे वो ओपिनियन देंगे सीजेआई को। मीन्स जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे वो, वो एक तरह से सलाह लेंगे, जो हमारे सीनियर मोस्ट जज हैं वो उनसे सलाह लेंगे। Since then appointments are being made by the collegium. तो उसी, उसी के बाद से क्या होने लगा कि ये कोलोजियम वाला जो व्यवस्था है वो चालू हुआ, ठीक है। तो उसमें जो मुख्य न्यायाधीश रहते हैं और साथ में जो सीनियर मोस्ट, सीनियर मोस्ट जो जज हैं वो इंक्लूडेड रहते हैं इसमें। अब देखते हैं करंट प्रोसीजर्स क्या हैं ट्रांसफ़र के। तो as one of the points made by the second जज case was the opinion of the CJI और to mean the view of plurality of जजेस the concept collegium came into being. तो से-, जो सेकंड जज केस है उसी में जो कॉलेजियम वाला जो सिस्टम उत्पन्न हुआ, तो यहाँ से ये शुरू होता है कॉलेजियम वाला सिस्टम हमारे सेकंड जज केस से। In the collegium era the proposal for transferring a high court जज इंक्लूड अ चीफ जस्टिस। देखिए उस समय अगर हाई कोर्ट का एक जज का एक ट्रांसफ़र करना होता था तो उसमें एक चीफ जस्टिस रहेंगे। Should be initiated by chief justice of India whose opinion in the regard is determinative. और ये कहा गया कि, अ, अगर किसी हाई कोर्ट जज का ट्रांसफ़र करना है तो मुख्य न्यायाधीश जो हैं, अ, उनके द्वारा ही ट्रांसफ़र की जो प्रक्रिया है उसको शुरू किया जाएगा और कोई नहीं कर सकता। The consent of जज इज़ नॉट रिक्वायर्ड। और ये कहा गया कि, अ, जिसका ट्रांसफ़र हो रहा है उनसे पूछना ज़रूरी नहीं है, उनका सहमति लेना ज़रूरी नहीं है। All transfers are made to be made in public interest, that is for promoting better administration of justice through the country. और जो भी ट्रांसफ़र वगैरह किए जाएंगे वो सिर्फ पब्लिक इंटरेस्ट को लेकर किए जाएंगे ताकि एक अच्छा जो है जस्टिस जो है लोगों तक पहुंचाया जा सके। फॉर ट्रांसफरिंग अ जज other than the chief justice the C J I should take the views of the chief justice of the court. तो देखिए, अ, अगर चीफ जस्टिस के अलावा किसी और जज का ट्रांसफ़र करना है तो सी जे आई जो है वो एक तरह से जो, अ, उस कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उससे पूछ सकते हैं, ठीक है, as well as chief justice of the court to which the transfer is taking place, या वहाँ से ही पूछ सकते हैं जहाँ से उनका ट्रांसफ़र होना है जिस कोर्ट में, वहाँ से भी सी जे आई जो है उनकी राय सलाह जो है ले सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ ट्रांसफ़र होना है वहाँ भी ले सकते हैं और जहाँ से ट्रांसफ़र हो रहा है उनसे भी राय सलाह ले सकते हैं कि इनका ट्रांसफ़र करना, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। CJI should also take into account for the view of one or more Supreme Court जजेस who are in position to offer their view. उसके अलावा सी जे आई जो है वो और क्या कर सकते हैं, जो भी सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट के और जो जज हैं उनकी भी व्यू जो है वो ले सकते हैं चाहें तो। In the case of transfer of chief justice only the view of one or more knowledgeable Supreme Court जज need to be taken into account. लेकिन जब, अ, मुख्य न्यायाधीश जो चीफ जस्टिस है उनका अगर ट्रांसफ़र हो रहा है तो उस समय जो है सुप्रीम कोर्ट के जो, अ, एक तरह से जो नॉलेजेबल जज हैं, एक्सपीरियंस जो जज हैं, सिर्फ उनका ही, अ, व्यू लेना यहाँ पे वो कहा गया, बताया गया है। अब देखते हैं कि, अ, रिटन रिकमेंडेशन के बारे में बात करेंगे कि क्या प्रोविज़न है रिटन, रिटन रिकमेंडेशन का। तो views should all be express in the writing, जो भी व्यूज़ हैं वो राइटिंग में ही होंगे, and they should be considered by the C J I.
And four senior most जजेस, और उसको जो है जो सी जे आई होंगे मुख्य न्यायाधीश भारत के उनके द्वारा, और जो चार सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ठीक है। तो मतलब जो एक कॉलेजियम होगा वो पाँच लोग से मिलकर बनेगा, जिसमें चार जो होंगे वो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज होंगे, उनके अलावा एक मुख्य न्यायाधीश होंगे। तो ये हो गया पाँच लोग का collegium. The recommendation is sent to the union law minister. उसके बाद ये रिकमेंडेशन जो है वो सेंड किया जाएगा यूनियन लॉ मिनिस्टर के पास, जो केंद्रीय लॉ मिनिस्टर है उनके पास। Who should submit the relevant papers to the prime minister. उसके बाद ये क्या करेंगे, ये जो भी पेपर्स वगैरह हैं वो प्राइम मिनिस्टर को सबमिट करेंगे। उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर जो है वो एडवाइस करेंगे प्रेसिडेंट को कि आप ट्रांसफ़र अप्रूव करिए। तो ये प्रक्रिया है। अब बात करें कि ट्रांसफ़र जो है ये कंट्रोवर्शियल क्यों है, तो पहला है punitive intent. Transfer order become controversial when the bar or section of the public feel that there is a punitive element behind the decision to move a judge from high court to another high court. Means ऐसा लगता है कि जब, हम्म, मान लीजिए कि एक तरह से किसी का जब ट्रांसफ़र हुआ तो मान लीजिए लोगों को ये लगता है कि इन जज का ट्रांसफ़र यहाँ से वहाँ इसलिए किया जा रहा है ताकि जो ये किसी की एक तरह से किसी के खिलाफ जो जजमेंट दे रहे थे या कोई भी रीज़न दिया जा रहा है एक तरह से, तो इस रीज़न जो है ये रीज़न बताया जा रहा है कि इन, इसके पीछे जो है वो प्यूनिटिव इंटेंट जो है वो छुपा हुआ है। No disclosure for reasons. As a matter of practice the Supreme Court and the government do not disclose the reason for the transfer. और कभी-कभी जो है ट्रांसफ़र का कोई भी रीज़न जो है नहीं बताया जाता है सुप्रीम कोर्ट या सरकार के द्वारा।